हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं doctor Preeti Agrawal eye care clinic के सौजन्य से और सिप्ला की तरफ से आजकल ग्लोकोमा मंथ चल रहा है और सिंस मैं न्यूरो ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट हूँ, सुपर स्पेशलिस्ट इन ऑफ्थैल्मोलॉजी, तो आज मैं आपसे कुछ बात करूँगी ग्लोकोमा के विषय में, जिसे हम हिंदी में समलवाई या काला मोतिया भी कहा जाता है। आ, हम स्टार्ट करते हैं ग्लोकोमा से। ग्लोकोमा आजकल बहुत बर्निंग हॉट टॉपिक है क्योंकि आपको इसके बारे में पता नहीं लगता, इसे साइलेंट किलर भी कहा जाता है और क्योंकि आपको इसके बारे में आखिर में पता लगता है जब रोशनी काफ़ी चली जाती है। और हमारी या हर एक आई सर्जन की कोशिश ये रहती है कि आपको जल्दी से जल्दी हम इस बीमारी में डायग्नोज कर सकें और इस बीमारी की रोकथाम कर सकें, क्योंकि सबसे अच्छी बात है कि कई 99% केसेस में सिर्फ एक दवाई से हम इस बीमारी को ट्रीट कर सकते हैं। अब पहले समझते हैं ग्लोकोमा क्या है, what is glaucoma. Glaucoma जैसे ब्लड प्रेशर होता है वैसे ही आंख का एक प्रेशर होता है। मैं आपको कुछ दिखाते हुए ये समझाना चाहूँगी कि when we talk about glaucoma, तो ये हमारी आंख है, ये आंख का इसमें एक फ्लूइड फ्लो करती है, ठीक है, और इस फ्लूइड का एक बैलेंस बनता है, यहाँ पे मैन्युफैक्चर होता है, ये आगे बढ़ता है और आगे जाके वेन्स में ड्रेन होता है। तो ये एक डायनेमिक बैलेंस मेंटेन करता है जिससे हमारे आंख का प्रेशर मेंटेन रहता है। लेकिन किसी कारणवश अगर ये बैलेंस गड़बड़ाता है, बैलेंस गड़बड़ा सकता है या तो एक्सेस प्रोडक्शन से ज़्यादा बन रहा है और या वो बाहर निकल नहीं पा रहा। ज़्यादातर केसेस में वो बाहर निकल नहीं पाता है, कम केसेस में ऐसा होता है कि वो ज़्यादा बन रहा है। उस उपलक्ष्य में हमें ग्लोकोमा के साइंस मिलते हैं या समलवाई के साइंस मिलने लगते हैं। अब आप कैसे जानेंगे कि ये आपको समलवाई है कि नहीं है? तो पहले हमें ये याद रखना है कि जिनके परिवार में समलवाई के मरीज़ हैं, जहां बड़े हैं जिनकी रोशनी कम हुई है किसी कारणवश या एकाएक रोशनी जाती रही है या लास्ट में जाके वो डायग्नोज हुए हैं समलवाई के लिए, उनके घर में बच्चों को, उनके फैमिली मेम्बर्स को स्पेसिफिकली ध्यान रखना है, अपनी जांच नियमितः कराते रहना है, क्योंकि ये परिवार में रन करता है, ये जेनेटिक डिजीज़ है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जिसकी फैमिली में ग्लोकोमा हो सिर्फ उसी को ग्लोकोमा हो सकता है। आजकल हम देखते हैं, पहले ये हमें 50 के ऊपर की उम्र में ज़्यादा मिलता था, आजकल बच्चों में भी मिलता है, यंग जनरेशन में भी मिलता है और एजड में भी मिलता है। तो कोई उम्र इससे परहेज से नहीं रही है, सभी में ग्लोकोमा का शिकायत आजकल मिलने लगी है, कोई भी उम्र इससे अछूती नहीं है। तो हम जब देखते हैं ग्लोकोमा के बारे में, हमने ये जाना कि ये क्या होता है, इसका आंख का प्रेशर बढ़ता है। अब हम ये जानते हैं कि ग्लोकोमा कितने तरीके का होता है। ग्लोकोमा मेनली दो तरीके का होता है, एक जिसमें एंगल खुला होता है, ओपन एंगल, एक जिसमें एंगल बंद होता है जिसे कहते हैं एंगल क्लोजर। ओपन एंगल और एंगल क्लोजर जो हम बात कर रहे हैं, ये हमारी आँख का लेंस है। यहाँ अगर आपको थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो एरो जा रहा है, ये एरो से ड्रेन हो रहा है, यही एंगल है। ये एंगल अगर खुला है तो ये ओपन एंगल है, यही एंगल अगर बंद है तो ये एंगल क्लोजर है। अब ओपन एंगल और एंगल क्लोजर के साइंस जो हैं वो अलग-अलग हैं। जो पहले हम एंगल क्लोजर के बारे में बात कर लेते हैं। ये यंगर जनरेशन में हमको ज़्यादा मिलता है एंगल क्लोजर, और इसमें जो जो लिक्विड है, जो हमारे आँख का फ्लूइड है, वो बाहर फ्लो नहीं कर पाता, उसका रास्ता कहीं ब्लॉक हो रहा होता है, तो उस ब्लॉकेज को हम दूर करते हैं। कई बार दवाइयों से ही दूर करते हैं, जैसे पाइलोकार्पिन होता है, और नहीं तो इसमें हम एक बाईपास रास्ता बनाते हैं। अब हमें पता कैसे लगेगा कि ये एंगल क्लोजर ग्लोकोमा है, या आप कैसे जानेंगे कि आपको कब इसके लिए सतर्क होना है? अक्सर देखा जाता है कि जैसे ही शाम ढलती है, जैसे ही लाइट थोड़ी कम होती है, तो आपको आपको आँख में थोड़ी अलकत, थोड़ी परेशानी शुरू हो जाती है, थोड़ा भारीपन शुरू हो जाता है। कभी-कभी ये दर्द का रूप भी ले लेता है। और जब आप इसमें बत्ती के चारों तरफ, आप किसी लाइट की तरफ फोकस करते हैं, तो आपको रेनबो कलर्स या लाल, पीले, नीले रंग दिखते हैं। ये सबसे यूनिक पहचान होती है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप लाइट की तरफ देख रहे हैं शाम के समय या जब सूरज ढलता है और उस समय आपको लाल, पीला, हरा रंग दिख रहा है, तो आपको सचेत हो जाना चाहिए, आपके दिमाग में कहीं स्ट्राइक करना चाहिए कि मुझे अपने आँख के आई सर्जन से मिलना है जल्दी से जल्दी। दूसरी चीज़, ये इनिशियली अटैक आता है आपको धुंधलापन लाते हुए, ये सतरंगी रंग लाते हुए, और ये कभी-कभी पाँच मिनट का, कभी-कभी दो मिनट का, कभी-कभी आधे घंटे का अटैक होता है जो ग्रेजुअली बढ़ता जाता है। शुरुआत में आपको लगता है थोड़ी परेशानी हुई होगी, ठीक हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि वो शुरुआती दौर के अटैक थे और आपको सतर्क कर रहे थे, आपको एक वार्निंग सिग्नल दे रहे थे कि अब आप सतर्क हो जाइए। आते हैं और ये स्पॉन्टेनियसली अटैक चले जाते हैं, बिना किसी, कई बार बिना किसी दवाई के डाले भी ये स्पॉन्टेनियसली चले जाते हैं। कई बार इसमें परेशानी बहुत बढ़ती है और आपको इमीडिएटली किसी को पकड़ना पड़ता है, किसी ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट को, क्योंकि इसमें आपको उल्टी आ सकती है, दर्द बहुत ज़्यादा हो सकता है, आपकी आंखों में बहुत लाली आ सकती है। जब ये इस लेवल पे आ जाए, इसका मतलब ये आप पहले के अटैक मिस कर चुके हैं और अब आप इस बीमारी में आगे बढ़ चुके हैं। जब ऐसा अटैक आता है और आप किसी भी ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट को अप्रोच करते हैं, तो हमारा ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल हर ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट का मेनली दो तरीके का रहता है। आपका प्रेशर कम करना होता है, आपका प्रेशर थ्रू मेडिसिन इनिशियली कम करा जाता है और जैसे ही चीज़ें कंट्रोल में आती हैं तो हम एक लेज़र पद्धति से यहाँ पे एक बाईपास रास्ता बना देते हैं, जिससे आपका ये एंगल खुल जाता है और आपका नॉर्मल फ्लो बरकरार हो जाता है, मेंटेन हो जाता है। तो ये रही एंगल क्लोजर ग्लोकोमा की बात। अब हम आते हैं ओपन एंगल पे।
ओपन एंगल ग्लोकोमा जो होता है वो पहले सामान्यतः बड़ों में मिलता था हमें, पर अब ऐसा नहीं है। अब हर ग्रुप के एज में, हर एज ग्रुप में ये हमें मिलता है। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि ये साइलेंट किलर है। साइलेंट किलर क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये आपको जानने नहीं देता, ये लास्ट तक आपकी सेंटर की रोशनी को स्पेयर्ड रखता है, तो आपको पता नहीं लगता कि ये आपकी नस पे अटैक कर रहा है या आपकी आंख पे अटैक कर रहा है। जब तक आप किसी ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट को अपना रेगुलर चेकअप कराने नहीं जाएंगे तब तक आपको इसका आभास भी नहीं होगा। तो इसीलिए एक रेगुलर चेकअप बहुत मैंडेटरी है। और अगर आप चेकअप कराने जाते हैं और आपके आई सर्जन या आपके ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट कहते हैं कि नहीं आपको एक डिटेल्ड वर्कअप चाहिए क्योंकि आपके पर्दे पे हमको थोड़ा सा सस्पिशियस डिस्क दिख रही है, नस में थोड़ा सा सस्पेशन आ रहा है, तो कई बार मरीज़ को लगता है कि लीजिए डॉक्टर साहब ने इतनी सारी जांचें लिख दी हैं, ज़बरदस्ती लिख दी होंगी, लेकिन नहीं, वो इसलिए आपकी जांचें लिख रहे हैं ताकि आपको बहुत पहले अर्ली स्टेज में आपको पकड़ सकें और आपका इलाज कर सकें, जिसके लिए हमारी जांचों में टोनोमेट्री, पेरीमेट्री, ओसीटी ये मेजर रोल प्ले करती हैं। टोनोमेट्री से बेसिकली हम आँख का प्रेशर मेजर करते हैं जिसमें बेस्ट एप्लेनेशन टोनोमीटर होता है। पेरीमेट्री से हम आपका दायरा देखते हैं कि आपकी आंख का दायरा कितना है। जैसे अगर हम ध्यान दें तो हम इसमें देख सकते हैं कि धीरे-धीरे ये पेरिफेरी से दायरे को अटैक करना शुरू करता है और सेंटर की तरफ अप्रोच करता है। तो आपकी रोशनी काफ़ी हद तक सेंटर में ठीक रहती है, तो आपको लगता है नहीं मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे तो कोई परेशानी नहीं हुई, लेकिन ऐसा नहीं है, वो आपके दायरे को छोटा करता जा रहा है, आपके दायरे को, नस को नुकसान करता जा रहा है। तो ये जानने के लिए हमें पेरीमेट्री का एक जांच करना ज़रूरी होता है, जिससे हमें पता लगता है कि आपका दायरा कहाँ और कितने, कितने, कितने सीमित तक या कितने एरिया तक इफेक्ट हो रहा है। तीसरा होता है हम लोग ओसीटी करते हैं। आजकल हमें पता लग जाता है कि आपके कप की क्या दशा है, आपके कप पे, नस पे कितना असर है। और सबसे अच्छी बात जानते हैं क्या है? सबसे अच्छी बात है कि हम इनको दवाइयों से ठीक कर सकते हैं। एक ड्रॉप आपको हो सकता है लंबे समय तक, ज़िंदगी भर तक डालनी हो, लेकिन आप उससे सालों अपने स्वस्थ विजन और हर चीज़ स्वस्थ रख सकते हैं। सबसे अच्छी बात इस बीमारी के बारे में है कि ये 99% दवाइयों से ठीक हो जाती है। बट मैं ये नहीं बोलती कि हर समय दवाई से ठीक होती है, कई बार दवाई के बाद भी हमें ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है अगर डिजीज़ एडवांस कर गई है, अगर आपका कप डिस्क रेशियो काफ़ी बढ़ गया है और नॉर्मल चीज़ों से आपको, हमें लग रहा है कि नॉर्मल दवाई से आप कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं, तो इसमें नेक्स्ट स्टेप होता है ट्रेबिकुलेक्टमी करना। आप एक ट्रेबिकुलेक्टमी सर्जरी करते हो, नहीं होता तो आगे शंट डाला जाता है, ग्लोकोमा शंट्स आते हैं। तो ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स रहता है। अब इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो हमारे पास एक, ये तो हमने बात की कि नॉर्मली सामान्यतः जो प्रेशर होता है आँख का वो 20 के अंदर रहता है, अगर 20 के ऊपर जाता है तो आप ग्लोकोमा की रेंज में आने लगते हो।
पर कई बार जांचें बहुत प्रिकेरियस हो जाती हैं क्योंकि एक बहुत ही फाइन लाइन होती है between higher side of normal and the beginning of abnormal. मतलब आपके नॉर्मल की ऊपरी सीमा और आपकी बीमारी की शुरुआती दौर की सीमा, इसके बीच में एक बहुत ही फाइन लाइन होती है। तो ये जानना सारे टेस्ट से ज़रूरी हो जाता है कि आप हायर साइड ऑफ नॉर्मल हो कि आप बीमारी की बिगिनिंग में हो, जिनमें हमें टेस्ट काफ़ी हेल्प करते हैं। अब जब हम इससे चलते हैं, जैसे हमने बताया कि तीन मेन चीज़ों को हम लेके चलते हैं ग्लोकोमा में, आँख के प्रेशर को, आपके फील्ड चेंजेस को और आपके बाकी रेटिनल नर्व फाइबर लेयर में कितना डैमेज है उसको। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर समय हमें प्रेशर हाई ही मिले। कई बार कुछ नॉर्मल टेंसिव ग्लोकोमा पेशेंट्स भी होते हैं जिसमें आपका प्रेशर तो नॉर्मल रहता है आपका, आप जब जब चेक करोगे प्रेशर नॉर्मल आएगा, लेकिन वो उस नॉर्मल प्रेशर में भी आपके नस को डैमेज करता जा रहा है, आपकी पेरीमेट्री में बदलाव लाता जा रहा है। इसको हम लोग नॉर्मल टेंशन ग्लोकोमा कहते हैं, जिसको हम लोगों को आ, पकड़ने में भी थोड़ा हमें भी समय लगता है, क्योंकि जब आपका प्रेशर नॉर्मल होता है तो आप भी निश्चिंत हो जाते हैं, डॉक्टर अपनी तरफ से साइंस को आपको मैनिफेस्ट करता है। अच्छी बात यह है कि इसमें हम थोड़ा हमें समय मिल जाता है, क्योंकि ये एकाएक काम नहीं करता, ये बहुत ग्रेजुअली ग्रेजुअली प्रोग्रेस करता है। तो हम लोगों को आपका रिपीटेड रीअसेसमेंट करना होता है, जिससे हमें पता लगता है कि पहले क्या कितना आप किस बीमारी के किस स्टेज पे थे, अब आप कैसे प्रोग्रेस कर रहे हैं और आगे हम कितना प्रोग्रेशन ले जा रहे हैं। और सबसे थोड़ा परेशानी वाली बात ये आती है कि जो ये नस पे एक बार डैमेज करता है उसको वापस लाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इसीलिए जितनी जल्दी आपका डॉक्टर आपको पकड़ते हैं इस बीमारी में, उतनी ही जल्दी उनकी कोशिश रहती है कि जो कुएं में कूदे हुए फाइबर्स हैं, जो डैमेज हो रहे हैं, उन्हें हम एक एक करके उबारते चलें, ताकि उन्हें हम वापस लाइफ में ले आएँ और हमारा यूज़फुल विजन या यूज़फुल फील्ड हम बढ़ा सकें। कई बार छोटे से बच्चों में पैदाइश पे भी हमें ग्लोकोमा मिलता है, ऐसा नहीं होता कि बच्चों में बिल्कुल नहीं होता, उसे ब्यूफ्थैल्मोस कहते हैं। कुछ बच्चों की आंखें बहुत बड़ी होती हैं, कई बार उन्हें सुंदरता का प्रतीक माना जाता है, पर हर समय ऐसा नहीं होता। कई बार वो आपके बीमारी का एक आ, साइन होता है, एक उसका सूचक होता है। तो हमको बच्चे में अगर हमें दिखने में लगता है कि बच्चे में कोई परेशानी आ रही है, तो हमको इमीडिएटली अपने आई सर्जन को या ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट को दिखाना चाहिए कि कोई शुरुआती दौर की परेशानी ना हो जिससे उसके नस पे डैमेज आ जाए। मेरे ख्याल से इतना आप लोगों ने जाना होगा, इतना आपको समझ में आया होगा कि ग्लोकोमा को हल्के में नहीं लेना है। और अभी क्योंकि ग्लोकोमा मंथ चल रहा है, ग्लोकोमा अवेयरनेस मंथ, तो कम से कम हर बंदा ये जाने कि ऐसी एक बीमारी होती है जिसके लिए हमको थोड़ा सतर्क रहना है। और ये डायबिटिक्स और मायोपिक्स में ज़्यादा मिलती है। जो डायबिटिक्स हैं उनमें प्रीडिस्पोजिशन इस बीमारी का ज़्यादा हो जाता है। तो कहीं आपको आपके जहन में ये अवगत होना चाहिए कि ग्लोकोमा जैसी बीमारी एग्जिस्ट करती है और उसके साइंस ऐसे हो सकते हैं। कभी भी भगवान ना करे लेकिन कभी आपको ऐसे साइंस आते हैं आपको या आपके नॉलेज में किसी लोगों को, तो उन्हें इमीडिएटली ये सलाह दें कि अपने ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट से मिलें। अगले वीडियो तक नमस्कार, thank you so much.